मैं हिंदू भी हूँ, मैं मुसल्मान भी हूँ, मैं कि इनसान भी हूँ अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, नुरानी खबरों में आपका खेर मगदम है नाजरीन जहां आजकल देश में कुछ सामप्रदाइक ताकतें हमेशा मौहल खराब करने में लगी रहती है और हर समय मौका तलाशती रहती हैं कि किस तरीके से देश को सामप्रदाइक तक आग में जोका जाए वहीं कुछ ऐसे देशभक्त और निडर लोग भी हैं जो धर्म से उपर उठकर हमेशा कुछ न कुछ ऐसा काम करते रहते हैं जो देश के लोगों के लिए एक नजीर बन जाती है ऐसे लोगों की बदौलत ही हमारे देश भारत में गंगा जमूनी तहजीब आज तक जिंदा है और ये आपसी भाईचारा ही हमारे देश की ताकत है हमारे देश की शान है और हमारे देश की एक पहचान है जो पूरी दुनिया में अभी भी बनी हुई है नाजरीन रमजान का पाक महीना चल रहा है आज हम आपको एक ऐसी हिंदू महीला पुलिस अधिकारी के बारे में बताएंगे जो पिछले 30 साल से महरास्ट्रो पुलिस में नौकरी कर रही है और हिंदू होने के बावजूद भी 27 सालों से पूरे रोजे रखती आ रही है इस महीला पुलिस अधिकारी का नाम सुजाता पाटिल है जी हाँ सुजाता पाटिल जो एक हिंदू है इसके बावजूद भी सभी रोजे रखती है उनका कहना है कि वो पिछले 27 साल से लगतार रमजान के महीने में पूरे रोजे रखती है हाला कि जिस पुलिस स्टेशन में ये तैनात है वहाँ पर कोई भी मुसलिम पुलिस कर्मचारी नहीं है फिर भी ये शाम को रोजा इफतार के समय पूरे पुलिस स्टाफ के साथ रोजा इफतार करती हैं और सहरी के वक्त सुभा सहरी भी उसी तरीके से करती हैं उनका कहना है कि वो शुरू से ही सभी धर्मों का सम्मान करती हैं और खासतोर पर इसलाम के बारे में केताबों में पढ़ पढ़ कर उन्होंने जानकारी ली है उनका कहना है मुझे रोजा रखने से कोई परिशानी नहीं होती बलकि मन भी पवित्र रहता है और शरीर भी स्वस्त रहता है नाजरीन आपको ये देखकर हैरानी होगी कि पुलिस जैसी नौकरी में जहांकि आदमी 24 घंटे काम में बिजी रहता है और ऐसे पतपर रहने के बावजूद भी ये महिला रमजान के महीने में पूरे रोजे रखती है ये काभिले तारीफ है इस महिला पुलिस अधिकारी ने वो कर दिखाया है जो धर्म की पट्टी अपनी आँखों पर बांद कर रखने वाले लोग सोच भी नहीं सकते ये कारनामा इस महिला पुलिस अधिकारी ने किया है इस महिला पुलिस अधिकारी का नाम सुजाता पाटिल है जी हाँ सुजाता पाटिल धर्म और जाती की राजनीती से उपर उठकर इंसानियत और भाईचारे की वो कहानी लिख रही है जिसकी जितनी भी तारीफ की जाए कम है देखिए उनका क्या कहना है यह जो दरार है जो डिपरेंशेस है वो खतम करने के लिए कोई सस्तर वेपन की ज़रुवत नहीं है सुजाता पाटिल पिछले 30 सालों से महरास्ट्र पुलिस में तैनाथ है और पिछले 27 सालों से लगातार रोजे रख रही है और जिस तरीके से मुस्लिम धर्म के अनुसार सुभा उठकर वो सहरी भी करती है और इफतार के समय पूरे पुलिस स्ताफ के साथ रोजा इफतार करती है और सबसे बड़ी बात ये है कि वो अपनी ड्यूटी भी उसी इमानदारी और बड़ी जिंददिली के साथ करती है और अपराद से लड़ने में उनकी महत्वपून भूमी का हमेशा से ही काबिले तारीफ रही है उनका कहना है कि कोई भी धर्म ये नहीं कहता कि हम आपस में बैर रखें और हिंदु धर्म में भी कहीं नहीं लिखा कि हम रोजे नहीं रख सकते और शुरू से ही मैं सब धर्मों के बारे में किताबे वगेरहा पढ़ती रहती हूँ मुझे सब धर्मों के बारे में जानना पढ़ना बड़ा अच्छा लगता है नाजरीन हम नूरानी खबरों की तरफ से ऐसे पुलिस अधिकारी ऐसे इनसान का शुक्रियादा करना चाहते हैं जो धर्म से उपर उठकर ऐसी मिसाल समय समय पर पेश करते रहते हैं जिससे की हमारे देश भारत में हिंदो मुस्लिम एकता को बल मिलता है और गंगा जमूनी तहजीब जिन्दा रहती है एक बार फिर हम सुजाता पाटिल का नूरानी खबरों की तरफ से शुक्रियादा करते हैं नाजरीन अगर आपको हमारे ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक कर दें और अपने जानने और मिलने वालों को शेयर करना ना भूलें अगर आप हमारे चैनल नूरानी खबरों पर नए है तो इसे सब्सक्राइब कर दें और साथ में घंटी वाले निशान को भी दबा दें ताकि आने वाली नई वीडियो की नूटिफिकेशन आपको मिलती रहे आप अपने सुझाओ और शिकायत हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दें अल्ला हाफिस